नमस्कार, newsyug में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ पूजा प्रथम। LOCKDOWN में अफीम किसानों पर छाया संकट, अलग-अलग घरों में पड़ी है क्विंटलों अफीम। अप्रैल में हो जाती थी नारकोटिक्स विभाग को जमा, लेकिन LOCKDOWN के चलते खेतों से निकाली गई अफीम अब तक किसानों के घर में ही पड़ी है। मंदसौर जिले में लगभग 18,000 अफीम किसान अपनी अफीम जमा करवाने का बेसब्री से कर रहे हैं इंतजार। दरअसल मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में लगभग 37,000 से अधिक अफीम किसानों पर संकट के बादल मंडराने लगे हैं। अफीम की अच्छी पैदावार के लिए शुमार मंदसौर के अफीम किसानों द्वारा पैदा की गई अफीम को एक माह बीत जाने के बाद भी नारकोटिक्स विभाग द्वारा नहीं खरीदे जाने के कारण दो तरफा परेशानियों का सामना किसानों को करना पड़ रहा है, जिसका मुख्य कारण कोरोना वायरस का संक्रमण है। इस आपदा की स्थिति में मंदसौर के किसानों ने चिंता जाहिर की है कि LOCKDOWN के चलते डीएनसी द्वारा अफीम नहीं खरीदे जाने से अफीम की प्रगाढ़ता खत्म होती जा रही है। इसी स्थिति में अफीम के सूख जाने की प्राकृतिक खूबी के चलते अफीम का वजन भी कम होता जा रहा है। ऐसी स्थिति में अफीम की अगर औसत कम हो जाए या फिर अफीम खराब हो जाए तो उसका जिम्मेदार कौन होगा, यह चिंता का विषय है। अफीम किसान अमृतराम पाटीदार, जो कि पिछले कई सालों से अफीम किसानों की सरकार से लड़ाई लड़ते आ रहे हैं, उन्होंने अपने पट्टे की अफीम की स्थिति बताते हुए newsyug के माध्यम से गुहार लगाई है कि केंद्र सरकार जल्द से जल्द अफीम किसानों की चिंता कर अफीम खरीदी शुरू करे या फिर गाइडलाइन जारी करे।
देखिए, अफीम तोल नहीं होने के कारण किसान काफ़ी चिंतित और परेशान है। प्रतिवर्ष 20 अप्रैल तक जो है अफीम खरीदी का कार्य पूर्ण हो जाता था, लेकिन अभी तक इस बार COVID19 के चलते हुए, कोरोना वायरस के चलते हुए अभी तक भारत सरकार ने कोई अफीम इकट्ठा करने की, खरीदने की कोई नीति नहीं बनाई है। हम किसान जो है काफ़ी चिंतित और परेशान हैं अफीम की रखवाली को लेकर के, और अफीम जो है दिन पे दिन सूखती जा रही है, पत्थरनुमा हो रही है, उसमें से पानी जैसा तरल पदार्थ निकल रहा है। तो कहीं ना कहीं चिंता किसानों के जो है उस पर चिंता की लकीरें दौड़ रही है कि अफीम का लाइसेंस निरस्त नहीं हो जाए। भारत सरकार से हमने जो है जो है चर्चा की है, हमने मैंने आयुक्त नारकोटिक्स ग्वालियर को एक पत्र लिखा है और नीमच डीएनसी को भी पत्र लिखा है कि उसमें ये मांग करी है किसानों के द्वारा। ये कहा गया है कि प्रत्येक गांव स्तर पे कंटेनर भेज करके किसान जो है किसानों की अफीम इकट्ठी कर ली जावे और अफीम फैक्ट्री नीमच को भेज दी जावे और जांच करके जो है उसकी प्रक्रिया चलती रहेगी। लेकिन किस, सबसे बड़ी बात यह है किसानों की कि अफीम जो है नारकोटिक्स विभाग इकट्ठी करे और उसको खरीदे।
वहीं bjp सांसद सुधीर गुप्ता का कहना है कि मैं लगातार केंद्र सरकार के संपर्क में हूं, जल्द ही समाधान होगा।
देखिए, इसमें क्या है कि अफीम ये वित्त मंत्रालय के अधीन रहता है और वित्त मंत्रालय अपने निर्देश समय समय पर जारी करता है। लेकिन COVID19 के चलते और चूंकि नोडल एजेंसी होम मिनिस्ट्री हो गया है, इसलिए वित्त मंत्रालय को अपनी सारी सिफारिशें होम मिनिस्ट्री में करनी है और मैं लगातार होम मिनिस्ट्री के संपर्क में हूँ और उनके पत्र व्यवहार लगातार क्रमशः प्रगति पर हैं और मुझे भी भरोसा है कि अतिशीघ्र इसका कोई आदेश प्रसारित होगा, क्योंकि लगभग मंदसौर, मध्य प्रदेश और राजस्थान दोनों में करके लगभग अस्सी हज़ार के आसपास लाइसेंसी किसान हैं। बड़ी संख्या में खेतों की निगरानी करना निश्चित रूप से बड़ा गंभीर मसला है और इसलिए मैं पूर्ण गंभीरता से इस पर भारत सरकार के संपर्क में हूँ।
किसानों का कहना है कि अफीम घरों में पड़ी पड़ी सूख रही है। अफीम में गाढ़ापन आने लगा है, जिससे इसका वजन कम हो रहा है। साथ ही किसानों को यह भी डर है कि कहीं उनका अफीम का लाइसेंस निरस्त न हो जाए। अफीम तोल नहीं होने के कारण किसान काफी चिंतित और परेशान है। हर साल अफीम तौल का कार्य 20 तक पूर्ण हो जाता था, लेकिन कोरोना वायरस के चलते अफीम तौल का कार्य अभी तक पूर्ण नहीं हुआ है। भारत सरकार ने अभी तक अफीम खरीदने की कोई भी रणनीति नहीं बनाई है। अफीम की रखवाली को लेकर किसान परेशान है। अफीम दिनों दिन सूखती जा रही है। किसानों को यह डर है कि उनका अफीम का लाइसेंस निरस्त न हो जाए। इस मामले को लेकर अफीम अधिकारी ग्वालियर और नीमच डीएनसी को सूचित भी किया जा चुका है और आवेदन भी दे चुके हैं। किसानों का कहना है कि खेतों से अफीम निकालने का कार्य एक माह पहले ही पूर्ण हो चुका है। अफीम घरों में पड़ी पड़ी सूख रही है, जिससे अफीम की मार्फिन की मात्रा कम हो रही है।
उस पर जो है काफ़ी गाढ़ता के ऊपर प्रभाव पड़ेगा। ये प्रभाव पड़ने का एक ही कारण है कि अफीम लूने चीने का जो कार्य है, इकट्ठा करने का जो कार्य है किसान का, लगभग एक महीना हो गया है और अफीम जो है किसान जो है घर पे रख रखी है और वो सूख भी रही है और ख़राब भी हो रही है। इसलिए किसानों को चिंता है कि कहीं ना कहीं उनकी मार्फिन नहीं आएगी अफीम कम हो जाएगी, औसत नहीं बैठेगी और अफीम लाइसेंस जो है पट्टा कटने का उनको डर है।
फिलहाल के लिए समाचारों में इतना ही। बाकी खबरों के अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए खबरों का युग newsyug. अगर आपने अभी तक हमारा newsyug चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में बने बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे सभी रोचक और ताज़ा तरीन खबरों की अपडेट्स लगातार मिलती रहे।